चलिए गुड इवनिंग सभी को। आज आपका क्लास रहेगा सेट नंबर 16 जो स्पाइरल सेट आपको मिला होगा। हो मेरी भी आवाज़ मुझे आ रही है। हाँ गुड इवनिंग डेविल दीपक। ठीक है, ये क्लियर दिख रहा है ना? एक बार बता देना मुझे, और फिर आगे स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। देखो ये जो सेट है आपका, इसमें आपके पास में अगर सेट है तो बहुत अच्छी बात है, सेट नहीं है तो टेलीग्राम पे सेट पड़ा हुआ है सेट नंबर 16 का, वहाँ से जाकर इसके प्रिंट निकाल लो। और इसमें है आपका आज जो हम लोग करेंगे डे वन और तीन, एक दो तीन तीन, हाँ ठीक है, चार इसमें मैचिंग की एक्सरसाइज करेंगे। हाँ क्लियर है ना सबको? तो स्टार्ट कर ही लेते हैं इसको जो भी है। और ये पायल चौधरी मिल गया आपको? पायल चौधरी ये टेलीग्राम पे आप कह रहे थे मुझे टेलीग्राम नहीं मिल पा रहा एक बार। सर पहले ईडीएम सी क्लियर करा दे। नहीं सेट चलता है क्लासेस के हिसाब से, क्योंकि जो क्लासेस चल रही है ना हम लोगों की, उसमें रनिंग क्लास के अंदर सेट्स भी सुने जाते हैं, ईडियम्स भी आते हैं, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, सारी चीजें उसके अंदर आती हैं। तो शेड्यूल है ये। तो आपका जो रहेगा इसमें, जो कल क्लास रहेगी, कल तो आपका टेस्ट है रनिंग क्लास के अंदर जो ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं, और मंडे को आप ये वाला सेट सभी स्टूडेंट्स याद करके आएँगे भाई। देखिए यहाँ पे वर्ड्स हैं, पहला वर्ड कुछ समझिए इसमें, इसमें आपके सिनोनिम एंटोनिम सब लिखे मिलेंगे। Good evening, good evening, Ram Ram भाई। चलिए पहला वर्ड है इनवैक्टिव। अगर इनवैक्टिव को चेक करेंगे आप लोग तो इनवैक्टिव को समझ लीजिएगा। इनवैक्टिव वो लोग होते हैं जो कहीं भी जाते हैं और उन्हें धमकाया जाता है, गाली गलौज दी जाती है। इसको आप थोड़ा सा याद कर सकते हैं इन्फेक्टिव वर्ड से। आप इसे इन्फेक्ट से याद कर लीजिए। इन्फेक्ट होता है जो चीजों को दूषित कर देता है, इन्फेक्ट दूषित करना होता है। इन्फेक्टिव वो चीज होती है जो दूषित हो गई है, गंदी हो गई है। तो क्या हुआ कि समाज में कुछ ऐसे लोग हैं जो इन्फेक्टिव हैं, वो समाज को गंदा कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों को हमें क्या करना मानना है, इन्वैक्टिव करना है। इन्वैक्टिव का मतलब होता है अपशब्द। देखो इन्वैक्टिव, इन्फेक्टिव से याद कर लो, इन्फेक्ट, इन्वैक्ट। इन्फेक्ट का मतलब होता है दूषित, गंदा, या फिर मतलब वहाँ पे जो खराब हो जाता है उसे इन्फेक्ट बोलते हैं। इन्फेक्शन आपने सुना होगा। तो कोई फर्क नहीं है इस वर्ड में, इसमें एफ है और इसमें वी है। अगर इन्फेक्ट है तो समझ लेना गंदा है, सड़ गया, खराब हो गया या उसमें कीड़े पड़ गए। और इन्वेक्ट का मतलब होता है, वैसे याद कर लीजिएगा, इसका मतलब होता है फटकारना, फटकारना या गाली देना या किसी की बुराई करना, चुगली करना, धमकाना, फटकार देना, वो इन्वेक्टिव हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में चलो लिंक डाल दूँगा मैं, टेलीग्राम का डाल दूँगा। ये स्पाइरल है, कोचिंग की तरफ से स्पाइरल मिलता है, ल्यूसेंट नहीं है भाई, विश्व यादव ल्यूसेंट नहीं है। देखिए तो इसमें जो इनफैक्ट इन्वेक्टिव का मतलब है फटकारना, गाली देना, धमकाने की सेंस होती है। और उसके जो सिनोनिम्स जाएँगे वो जाएँगे एक्यूजेशन। एक्यूज वर्ड होता है जब हम किसी पे आरोप लगाते हैं, आरोप लगाना एक्यूज होता है। ब्लेम कर दिया, चार्ज लगा दिया। डिनंसिएशन, डिनंसिएशन होता है बदनामी, डिनंसिएशन बदनामी होता है। डायट्राइब बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई बार पूछा जाता है डायट्राइब। डायट्राइब का मतलब होता है डाया मींस दो, याद रखना डी आई डाई जो होता है डाई दो को शो करता है। और डायट्राइब का मतलब होता है कुछ ऐसी बात कह देना जो आदमी को चीरती हुई चली जाए, मतलब कटु आलोचना। आपने वर्ड सुना होगा कटु आलोचना। टायरेड भी बुराई होती है और कंडेमनेशन भी बुराई होता है। और इसका अपोजिट क्या जाएँगे, प्रेज, फ्लैटरी, अप्लाउज, एक्सकल्पेशन या एक्सोनरेशन। ये दोनों वर्ड्स पहले भी क्लास में आ चुके हैं स्पाइरल्स के अंदर, इन्हें याद कर लीजिएगा। अब आप चाहो तो इसे लिख लेना, लेकिन लिखने में बहुत टाइम लगेगा तुम्हें। तुम्हें करना क्या है, या तो कोचिंग का स्पाइरल आपके पास होगा, उसका सेट नंबर 16 चेक कर लेना, या फिर टेलीग्राम पे पूरा सेट का पीडीएफ मैंने डाल दिया, वहाँ से आके इसको पूरा निकाल के इसकी स्टडी कर लीजिएगा। तो समझ लेना, इनफैक्ट अगर मीनिंग पता है तो इनफैक्ट होता है कि इस चीज को सड़ाना गलाने की सेंस है, और वहीं से एफ की जगह वी कर दो, जिसने तुम्हारी लाइफ को सड़ा दिया, जिसने तुम्हारी जिंदगी में कीड़े पैदा कर दिए, उसकी बुराई करो, उसे धमकाओ, फटकारो, गाली देकर उसे भगाओ। इन्वेक्टिव मीन्स गाली। नेक्स्ट वर्ड है रेजिंग। ये वर्ड बना है रेज से, आर ए जी रेज, और रेज का मतलब होता है क्रोध, ये ध्यान रखना, रेज क्रोध को बोलते हैं। रेज सिंपल वर्ड है, इसका मतलब होता है क्रोध। और रेज से याद करना, बहुत ज्यादा गुस्सा होता है, बहुत ज्यादा गुस्सा जो होता है वो रेज कहलाता है। आउटरेजियस भी गुस्सैल होता है, आउटरेजियस एक वर्ड सुना होगा आपने। तो रेजिंग वहीं से वर्ड बना है, इसका मतलब होता है प्रबल, प्रबल गुस्से से संबंधित आप इसे समझ सकते हैं, प्रबल। जैसे स्टॉर्म, तूफान आ गया उस आदमी ने, मतलब आपने उसे कुछ ऐसी बात कही, उसे इतना गुस्सा है कि तूफान ला दिया। Fast and furious, furious film देखी होगी आपने, फास्ट एंड फ्यूरियस, वो भी तेज की सेंस में था। टर्ब्यूलेंट और फ्यूरियस, ये वही चीज है, गुस्सैल से संबंधित। फ्यूरियस दो बार आ गया इसमें, सॉरी, फ्यूरियस एक ही नोट कर लो इसमें। और इसके एंटोनिम फिर से वही, ये प्रबल है, क्रोध है, और अपोजिट क्या होता है इसका, शांत। अपोजिट इसका शांत जाएगा, जैसे ग्लीफुल, ग्लीफुल होता है खुशी होती है, ये खुश होता है, ग्ली जो होता है। मॉडरेट और सामान्य होता है, साधारण हो जाएगा, काम हो जाएगा, माइल्ड हो जाएगा, ठीक है। हाँ जय श्री राम भाई। चलिए अगला वर्ड आइए, नेक्स्ट आइए।
नेक्स्ट वर्ड है डिपोर्टेशन। डिपोर्टेशन, देखो पोर्ट, या जानते हैं पोर्ट क्या होता है? पोर्ट से बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं, लिख देता हूं मैं एक बार इसमें। देखिए पोर्ट जो वर्ड होता है, पोर्ट से बहुत सारे वर्ड बनते हैं, आप याद रखना पोर्ट एक वर्ड होता है जिससे एक वर्ड बनता है इंपोर्ट, एक वर्ड ऐसी बनता है एक्सपोर्ट, यहीं से एक वर्ड याद रखें डिपोर्ट। पोर्ट को मतलब आप समझ लीजिए, पोर्ट किस चीज के प्लेस को या जगह को शो करने वाला एक वर्ड होता है। जैसे आपने सुना होगा एयरपोर्ट, जहां पे एयरप्लेन की लैंडिंग होती है वो पोर्ट होता है। तो पोर्ट एक जगह होती है और हम अगर किसी चीज को अपनी जगह पे ले आते हैं तो इंपोर्ट होता है। जैसे बोलते हैं मतलब आपने किसी चीज को खरीद के अपने देश में लाया, वो इंपोर्ट है। आपने उस चीज को अपनी जगह से बाहर भेज दिया, वो एक्सपोर्ट होता है। लेकिन तुमने क्या किया, ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर एक कॉमन वर्ड है, सब जानते होंगे। आप खरीद लाए, इंपोर्ट है, आपने किस चीज को बेच दिया। क्या कह रहे हैं सर, सेट कराने के बाद क्या रामायण लिख दी। एडवर्ब में topic loud allowed loudly, sir वो समझा देना, मैं कंफ्यूज हूँ उसमें, कल टेस्ट है, लाउडली और अलाउड में कंफ्यूज हूँ मैं। यार क्लास में पूछ रहे थे भैया, तो इसमें कुछ होता ही नहीं है, इसमें एक बार फिर भी क्लास पूछ लेना। अनुज गोडवाल सर नाम ले लो एक बार, ले लिया भाई। चलिए इंपोर्ट आप सब जानते हैं, एक्सपोर्ट आप जानते हैं, बस डिपोर्ट को और समझ लीजिएगा। डिपोर्ट का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए आप भारत के नागरिक हैं, भारत में रहते हैं, ये आपकी जगह है और हमने आपसे जगह छीन ली, अब कहां जाओगे हमें नहीं पता। देखो एक्सपोर्ट में आपको भेज दिया जाएगा, अमेरिका भेज दिया जाएगा, किसी चीज को आपने सामान बनाया उसे बाहर भेज दिया, एक्सपोर्ट हो गया। आपने बाहर से सामान खरीदवा के देश में बुला लिया, वो इंपोर्ट हो गया। लेकिन हमने कहा कि भाई आप देश के नागरिक हैं और हम आपसे देश छीन रहे हैं, अब कहाँ जाऊं? कहीं भी जाओ, पाकिस्तान जाओ, बांग्लादेश जाओ, अमेरिका जाओ, चाइना जाओ, हमें मतलब नहीं है इस बात से। तो किसी इंसान से जगह छीन लेना होता है डिपोर्ट। अब देखो यहाँ जो वर्ड लिखा, क्या लिखा हुआ है इसमें, यहाँ वर्ड लिखा है डिपोर्टेशन। डिपोर्टेशन का मतलब होता है, ये नाउन बन गया, इसका मतलब होता है निष्कासन। निष्कासन, ऑप्शन हिंदी चेक करना हो सकता है गलत हो, या देश निकाला एक वर्ड सुना होगा आपने, देश निकाला, कि किसी आदमी को आपने देश से ही निकाल दिया। जैसे एविक्शन होता है, ये बिग बॉस में बहुत चलता है कि इस बार एविक्शन हो जाएगा, दो लोग एविक्ट होंगे, तीन एविक्टेड होंगे। एविक्शन, एविक्शन होता है निकाल देना, कहाँ जाएंगे हमें कोई इससे मतलब नहीं है। जय श्री राम कपिल। और एक्सपल्सन या एक्सट्रेडिशन, रेलिगेशन, और एक होता है एक्साइल। एक्साइल बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, एक्साइल का मतलब होता है वनवास।
जैसे भगवान राम को कर दिया गया था वनवास, वो एग्जाइल होता है। एग्जाइल का मतलब वनवास हो जाता है। तो किसी जगह से किसी की जो घर है, ज़मीन जायदाद है, वो छीन लेना होता है, उसे बोलता है डिपोर्टेशन। अब आदमी कहाँ रहेगा कुछ नहीं पता। देश निकाला भी बोलते हैं, घर से निकाल देना भी इसी को बोलते हैं। जैसे पेरेंट्स संपत्ति छीन लेते हैं बच्चों से, अब वो कहाँ जाएँगे कहाँ नहीं जाएँगे, किराए पे रहे कहीं भी रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता उन्हें इस चीज से, वो डिपोर्टेशन होता है। और अब इसका अपोजिट क्या है? रिटेंशन। रिटेंशन होता है प्रवास, आप उसे थामते हैं, होल्ड करते हैं। रिटेन का मतलब होल्ड करना होता है, स्वागत करते हैं आप उसका, उसे जमीन जायदाद की या कोई भी चीज है उसको वहाँ पर समझ देते हैं, उसको अप्रूवल दिया जाता है और परमिशन मिल जाती है। ये ध्यान रखना है, इसका अपोजिट सिनोनिम क्या है इसके। नेक्स्ट आइए, एक्सटिंक्शन। एक्सटिंक्ट वर्ड आपने सुना होगा, मुझे जल्दी से मीनिंग बताओ एक्सटिंक्शन का मीनिंग क्या होगा। पवन जॉनवाल गुड इवनिंग भाई, जल्दी से बताइए। एक्सटिंक्ट वर्ड सुना होगा, बड़ा कॉमन वर्ड है एक्सटिंक्ट। सर टीजीटी वैकेंसी कब तक आ सकती है? निशु, ये देखो चुनाव के बाद ही आ पाएँगे, अब अगर इन्हें आउट करेंगे वैकेंसीज को ये। चलो बताइए। देखो हाँ बिल्कुल सही बात है। देखो एक्स तो तुम्हें पता ही है, एक्स तो वो होता है जिसका तुम्हारी लाइफ में कुछ लेना देना रहा नहीं है, ध्यान रखना। आप इसे याद कर सकते हैं, कोई भी बंदा है, टीना नाम की लड़की है कोई भी, और वो तुम्हारी हो चुकी है एक्स, तो उसने साफ बोल दिया एक्सटेंड। एक्सटेंड का मतलब होता है टीना अब मेरी लाइफ से चली गई है। इसका मतलब होता है जिंदगी से चले जाना या विलुप्त हो जाना। विलुप्त ऐसे थोड़ी लिखते हैं, ये होता है विलुप्त हो जाना, ये विलुप्त होता है। जिसे एबोलिशन, इरेडिकेशन, इरेडिकेशन होता है विनाश, जो किस चीज को विनाश कर दिया जाता है। सीजासन होती है बाधा, कि आजकल वो चीज मिलेगी नहीं, उसमें बड़ी अड़चने आ गई हैं। एक्सीजन भी वो होता है, और एनिहिलेशन का मतलब होता है खत्म कर देना, खराब कर देना, खराब होना मतलब वो चीज जो अपने यूजुअल फॉर्म में नहीं रही, बिगड़ गई, अब उसे लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं या वो दिख नहीं रही है, वो एक्सटिंक्ट होता है। सिंपल वर्ड होता है इसका, अंत हो जाना, विलोप हो जाना। और इसका सही अपोजिट जाता है एग्जिस्टेंस। एक्सटिंक्शन का जो सही एंटोनिम पूछा जाएगा वो एग्जिस्टेंस होगा। बाकी ये कॉमनली चलते हैं सर्वाइवल और कंटिन्यूएशन, लेकिन सही अपोजिट क्या है इसका? एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस है जिसकी अभी यहाँ पर उपस्थिति है। नेक्स्ट वर्ड है ये एग्रेजियस। और मैं आपको हमेशा एक बात बताता हूँ कि जिस भी वर्ड के लास्ट में ओ यू एस आएगा, ये ध्यान रखना, अगर वर्ड के लास्ट में यू एस है तो वो एक नाउन होता है, लेकिन अगर किसी वर्ड के लास्ट में ओ यू एस है तो फिर वो एक एडजेक्टिव होता है। अगर वर्ड के लास्ट में यूएस है तो वो नाउन है, ओ यू एस है तो फिर वो एक एडजेक्टिव है। तो यहाँ पर हम किसी की विशेषता बताएँगे और ये वर्ड है एग्रेजियस, ये वर्ड होगा इसमें एग्रेजियस। अब एग्रेजियस का मीनिंग बताइए क्या होता है। एग्रेजियस क्या बताया तुमने?
प्रबल, मैं ठीक हूँ भाई, इंडियन यूएफसी। गौरव करदम सब नाम लेके बोलना वेरी गुड। तो गौरव तुम ही बताओ इसका एग्रेजियस का मीनिंग क्या होगा जल्दी से। कपिल वर्मा बता रहा है प्रबल, बताइए एग्रेजियस का मीनिंग कोई स्टूडेंट एक बार बता दिए। प्रबल बताया एक ने, अब मुझे पता नहीं प्र, प्रबल प्रबल क्या लिखा है बताइए, मालूम है? बाकी इसको नहीं भी मालूम तो सिनोनिम से चेक कर लीजिएगा। देखो इसका मतलब भी गुस्से से संबंधित होता है, बताया था ना एक आउटरेजियस वर्ड मैंने बोला था, आउटरेजियस, ये रेज वर्ड से बना है, गुस्से से। देखिए अंडे खाते हैं आप लोग, जो एग होता है, बहुत से लोग तो एग जी भर के खाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत ही स्ट्रिक्टली वेजिटेरियन होते हैं, उनके सामने अगर अंडे का नाम भी ले दिया जाए तो वो चिढ़ जाते हैं। ये ध्यान रखना, उसके लिए सामने अंडे का नाम ले दिया तो उसे रेज आ जाता है। रेज का मतलब होता है क्रोध। एक ऐसा आदमी जो एग का नाम सुनते ही क्रोध में आ जाता है। एग मीन्स अंडा और रेज मीन्स क्रोध, और ईएस जो आईओएस जो यूज होगा वो एडजेक्टिव है। तो एक ऐसा व्यक्ति जिसके सामने अंडे का नाम भी ले दो ना खाने में, उसे गुस्सा आ जाएगा, वो है एग्रेजियस। आप याद कर सकते हैं कि मैं इतना शाकाहारी आदमी हूं कि अंडे का नाम लेते ही मुझे गुस्सा आ जाता है, तो इसका मतलब होता है क्रोधी। प्रबल भी इसका एक मीनिंग होता है, प्रबल या बेहद खराब, उसका मन ही खराब हो जाएगा, उल्टी से का मन करना शुरू हो जाएगा, बेहद खराब। ये एग्रेजियस वर्ड होते हैं। क्यूरियस तो नहीं, एनीथिंग that exploits. चलिए, मतलब एक ऐसी जो बेहद खराब है, अत्यंत बुरी है, आप इसे समझ सकते हैं। जैसे मंदिर का कोई पुजारी है और आपने कहा, पुजारी ने कहा कि बेटा मंदिर में कुछ चढ़ाओ, तो आप अंडे चढ़ाए, तो पंडित फोड़ देगा तुम्हारा खोपड़ा वहां पे एक मिनट में, तो उसे गुस्सा आ जाएगा, उसे बोलते हैं प्रबल गुस्सा, क्रोधी या बेहद खराब। उसका मूड खराब हो जाएगा, उसमें अंदर शैतान जाग जाएगा, मॉन्स्ट्रस, क्रोध हो जाएगा, आउटरेजियस, रेच्ड, वो चीथड़े फैला देगा तुम्हारे वहां पे, और बेहद दुखी हो जाएगा, ऑफुल जो होता है गुस्से में आ जाएगा। अट्रोसियस, अट्रासियस होता है या फ्लैग्रेंट होता है, सबका मतलब गुस्सा, प्रबल, क्रोध, इस सब में आता है। और एंटोनिम क्या है इसके? एक्सीलेंट, एलिगेंट बहुत शानदार है, गुड मजा आ जाएगा, माइल्ड सौम्य रहता है, ये शानदार है। एक है बेहद खराब, एक है शानदार। नॉनवेज खाने वाले से पूछो अंडा खाओगे, वो तो कहेगा हाँ भाई सर ले आओ। और शाकाहारी बंदे से कहोगे अंडा खाओगे तो वो हो जाता है एग्रेजियस, उसे गुस्सा आ जाएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट वर्ड पे आइए, विस्टा। विस्टा का मीनिंग बताइए क्या होता है विस्टा। और ये बता देता हूं, चलो मैं समझा देता हूं। विस्टा बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, विस्टा एग्जाम में कई बार पूछा हुआ है। आप इसे याद कर सकते हैं, एक गाड़ी आई थी इंडिका विस्टा, टाटा की। टाटा कंपनी की गाड़ी आई थी इंडिका विस्टा, तो उसने कहा था कि इसे लोग देखते ही पागल हो जाएँगे। उसने इतनी अच्छी लुक उसकी बनाने की कोशिश की थी कि लोग इस गाड़ी को देखते ही पागल हो जाएँगे, इसलिए उसने का नाम रखा था विस्टा। विस्टा का मतलब होता है लुक। उसका स्लोगन भी उन्होंने यही दिया था, देख, जो देखते रह जाओगे। इंडिका विस्टा, विस्टा का मतलब होता है लुक, और यहीं से उसका नाम उठाया गया विस्टा। विस्टा मीन्स परिदृश्य, परिदृश्य या किसी चीज का नजारा। जैसे पैनोरमा आपने सुना होगा, पैनोरमा मोड होता है आपके मोबाइल में, वो पूरी पिक्चर एक साथ लेगा। लुक, आउटलाइन, सीन, आउटलुक या पर्सपेक्टिव। पर्सपेक्टिव का मतलब भी नजरिया होता है, पर्सपेक्टिव मतलब नजरिया संबंधित होता है। नेत्रहीन कहां से आ गया? पैरालिज्म। और अपोजिट है इसका ब्लाइंडनेस, जिससे कुछ दिखेगा ही नहीं, सब कुछ अंधकार होता है। एक है परिदृश्य, एक है अंधकार। परिदृश्य है क्या चीज? विस्टा, और ब्लाइंडनेस उसका अपोजिट। नेक्स्ट वर्ड आइए, स्विंडल। ये वर्ड बताएं जल्दी से क्या होगा? स्विंडल। स्विंडल कोई बताएगा इसका मीनिंग क्या है स्विंडल का? हीरा सिंह प्रणाम सर, प्रदम पता नहीं क्या लिखा है इसमें। स्विंडल बताइए क्या होता है? धोखाधड़ी। नीति का बताइए धोखाधड़ी। देखिए आप इसे याद कर सकते हैं, इंडिया में साधु संतों का देश है, आप इसे याद कर लीजिएगा, साधु संतों का देश है इंडिया, यानी कि हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जिसमें बहुत सारे स्वामी बने घूम रहे हैं, और इंडिया स्वामियों का देश है, तो स्वामी से स्व ये याद रखना और इंडिया से इंड याद रखना। स्विंडल को आप याद कर सकते हैं, हिंदुस्तान में बहुत सारे स्वामी हैं, बहुत से नेता हैं और बहुत से साधु हैं, लेकिन साधुओं का देश है, लेकिन हिंदुस्तान में बहुत सारे साधु स्विंडल होते हैं। आप इसे याद कर सकते हैं, इंडिया में बहुत से साधु स्विंडल हैं, यानी क्या याद कर सकते हैं, इंडिया में बहुत से साधु स्विंडल हैं, बहुत से साधु इंडिया में स्विंडल हैं। साधु से स्व एस डब्ल्यू याद रखो और इंडिया से इंडल याद रखो। और वो कैसे हैं, जैसे राम रहीम है और आपके वो है आशाराम है या गुरु रामपाल है, मतलब ये गुरु घंटाल ही है सारे के सारे। ये होता है छली कपटी, छली या कपटी, मतलब वो लोग जो तुम्हें धोखा देंगे, जैसे डबल डीलिंग। डबल डीलिंग आप जानते हो, ब्लैकमेल करते रहेंगे आपको। डिसेप्शन का मतलब धोखा होता है, वो धोखा देंगे आप लोगों को। हॉक्स का मतलब भी धोखा होता है। एक्सटॉर्शन होता है, फिरौती मांग लेंगे, मर्डर, मर्डर कर देंगे, किडनैपिंग कर देंगे, इस काम को करेंगे। रिप ऑफ का मतलब होता है चीथड़े कर देना, किसी चीज को बिगाड़ देना या वो उस छवि खराब करना, रिप ऑफ। और फ्रेम अप होता है धोखा।
फ्रेम अप होता है कि आपने कोई कहानी बनाई, उसका फ्रेम तैयार कर दिया। फ्रेम अप होता है धोखा दे दिया कि जैसे फ़िल्में होती है ना, फ़िल्मों में आपको बड़े बड़े सेट्स दिखते हैं, वो एक्चुअली फ्रेम अप होते हैं। वो सिर्फ़ छलावा होता है, पता चल रहा है वो ग्रीन स्क्रीन पे ही पूरी फ़िल्म चल रही है, वहाँ कुछ था ही नहीं और सब ग्रीन स्क्रीन पे हो गया, वो फ्रेम अप हो जाता है। और अपोजिट क्या है इसके? ऑनेस्टी, ओपननेस, सब चीज़ें ओपन है, ट्रुथ है, अपराइटनेस है। अपराइटनेस का मतलब होता है अच्छाई, सच्चाई, नेक नियत। और फोर्थ राइटनेस है, अपराइटनेस, फोर्थ राइटनेस का मतलब होता है जिसमें सच्चाई होती है या नेक नियत होती है। चलिए नेक्स्ट वर्ड आइए, टेम्पेस्चुअस। कॉमन वर्ड है तो याद हो गया होगा। जय श्री राम भाई सभी को, गौरव ठाकुर, जय श्री राम, जय Shri messenger of God. New batch CGL के लिए आ रहा है। हाँ भैया आते रहते हैं बैच, हीरा सिंह रेगुलर बैचेस आते रहते हैं, हर वीक बैच आ जाता है। देखो टेम्पेस्चुअस का मतलब समझिए, इसे आप याद कर सकते हैं टेम्पेस्ट से, T E M P E S T. Tempest का मतलब होता है तूफान, टेम्पेस्ट तूफान होता है। हाँ टेम्पेस्ट तूफान होता है। और यहीं से ओ यू एस आ गया, एडजेक्टिव बन गया। तो एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर तूफान भरा हुआ है, जिसे आप लोग बोलते हैं प्रचंड, तूफानी। कहते हैं ना, आपने एक कॉल वो लिया, क्या बोलते हैं उसको, थम्सअप पिया, और थम्सअप पी के सलमान खान बोलता है आज कुछ तूफानी करते हैं। वो तूफानी जो करेगा ना वो टेम्पेस्चुअस होता है। जैसे पहाड़ों से एयर राफ्टिंग, पता नहीं क्या बोलते हैं उसको, मैं तो कभी कर रहा नहीं इसको, आते रहते हैं वीडियोस लोगों की। वो जो मतलब होता है ना, जो प्रचंड आप काम करते रहते हैं, तूफानी काम करते रहते हैं, आग लगा देते हैं धरती पे, उस चीज को बोलते हैं टेम्पेस्ट। टेम्पेस्ट तूफान होता है, अमेरिकी तूफान, अमेरिका में तूफान आता है, टेम्पेस्ट होता है। तो टेम्पेस्चुअस वहीं से एक वर्ड बना है, एक ऐसा व्यक्ति जो तूफान मचा देता है चीजों में, जिंदगी में तूफान मचा रखा है उसने, वो होता है टेम्पेस्चुअस। तो इसको सिनोनिम क्या है इसके? देखिए इम्पैशन्ड, इम्पैशन्ड होता है वो आदमी पैशन से भरा हुआ है, उसमें आदमी प्रेरणा है, पैशन बहुत ज्यादा है, जंगली है, हीटेड है, हीटेड होता है बिल्कुल आग लगी रहती है उस आदमी में, ठीक है ना। पैसिनेट होता है, पैसिनेट होता है किसी चीज के प्रति वो पागल रहता है बहुत ज्यादा। और बॉइस्ट्रस होता है हुड़दंगी, बॉइस्ट्रस हुड़दंग होता है जो न्यू ईयर पे आप लोग मचाते हैं। और एंटोनिम फिर वही है इसके, कूल, काम, अपैथेटिक। अपैथेटिक होता है शांत भी बोलते हैं इसको, और इसको ऐसे बोलते हैं कि किसी पे फर्क ही नहीं पड़ता। उदासीन भी अपैथेटिक होता है, उदासीन कि इसकी वजह से कोई मर जाए, कोई पैदा हो जाए, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ना ये बहुत खुश होता है ना ये बहुत दुखी होता है, वो अपैथेटिक होता है। इंडिफरेंट भी उदासीन होता है, और अनएक्साइटेड तो आपको पता ही है, जिसमें एक्साइटमेंट नहीं होता। इसे याद कर लीजिएगा। अच्छा, कुछ लोग कई बार कंफ्यूज होंगे एक वर्ड में, मैं बताता हूँ क्या है वो। आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं डिफरेंट में और इनडिफरेंट में।
ध्यान दीजिएगा, डिफरेंट का मतलब होता है अलग, पृथक, जो किसी चीज से अलग है वो डिफरेंट होता है। लेकिन इन आ जाए तो इनडिफरेंट का मतलब होता है उदासीन, एक ऐसा व्यक्ति जिसपे फर्क ही नहीं पड़ेगा, सुख दुख अमीरी गरीबी का उस पर कोई फर्क ही नहीं पड़ता, वो इनडिफरेंट होता है। आगरा में पढ़े थे मुझसे, चलिए अच्छी बात है। हीरा सिंह अग्रेसिव, चलो ठीक है, पॉइंट पे आइए। नेक्स्ट वर्ड क्या है? गजल। अच्छा गजल तो आप जानते ही होंगे, पंकज उधास भी गाता है गजल, पंकज उधास है या फिर और भी बड़े-बड़े गजल गायक रहे हैं, लेकिन ये गजल वो गजल नहीं है। देखिए गजल का मतलब होता है कि जैसे गजल सुनते हैं ना, मतलब मैखाने से, शराब से, साकी से, जाम से, ये सुनते रहते हैं, गजल होते हैं इस टाइप के होते हैं। तो गजल सुन के क्या होता है, आदमी का जो मन जो है ना भर आता है। आप इसे याद कर सकते हैं गजल वर्ड से, उर्दू का एक वर्ड होता है गजल। तो गजल सुन के क्या होता है, मन भर आता है। अब जब मन भर आता है आपका बैठ के, तो फिर शराब आती है। आपने देखो जितने भी गजल गायक हैं उनके आसपास में शराब वराब भी चलती रहती है कहीं ना कहीं। और जब शराब आती है तो फिर शराब को लोग गटकते हैं वहां पे, गटकना, कि गजल सुनते सुनते बेवड़े लोग शराब पीते हैं। आप इसे याद सुन कर लीजिएगा इस टाइप से कि गजल सुनते सुनते टूटे हुए दिल के लोग, आशिक मिजाज लोग या फिर दुखी लोग या फिर परेशान लोग क्या करते हैं, वो शराब पीते हैं। तो गजल का मतलब यहाँ शराब पीने से या पीने से गटक जाने से जोड़ लीजिएगा, पीना किसी चीज को, पीना, गटक जाना, जैसे drink, swill, gobble, imbibe, quaff, या फिर ड्रिंक डाउन फास्ट या स्वेलो। ये गजल वर्ड को हिंदी जो उर्दू की गजल है वहां से जोड़ लीजिएगा आप, इसमें एब्जॉर्ब करना। हाँ ठीक है, तो गजल को रिलेट कर लेना। गजल एक गीत का एक पैटर्न होता है और गजल जब सुनते हैं लोग दुखी हो जाते हैं, जब दुखी हो जाते हैं तो शराबें छलकती हैं और शराब पीते रहते हैं, गजल सुनते रहते हैं। तो समझ गए होगे इसको जो भी है। और कुछ लोग हैं इसे घूट घूट करके पीते हैं, कुछ तो भाई साहब मुंह के लगा के पूरी बोतल पी जाएंगे, वो तो हो गया आपका ये लिखा हुआ स्वेलो या क्वैफ। और इसका अपोजिट है सिप, वो चाय की तरह चुस्कियों की तरह पियेंगे, सिप होता है। चलिए नेक्स्ट आइए, मैनिफेस्ट, मैनिफेस्टेशन या मैनिफेस्ट। मैनिफेस्ट का मीनिंग बताओ जल्दी से कोई, नितिका तुम्हें मालूम हो तो बताओ जल्दी से। सर आप भी पीते हो क्या? हाँ जी मैं पीता हूँ, मैं दूध पीता हूँ, चाय पीता हूँ, कॉफी कोल्ड ड्रिंक पीता हूँ, शराब नहीं पीता, क्योंकि शराब पीता तो इस टाइम पे क्लास थोड़ी लेता, तो पड़ा रहता कहीं ना कहीं। <laughs> और शराब पीनी भी नहीं चाहिए, अच्छी चीज नहीं है। बाकी सबका अपना पर्सनल है, आपको मैं रोकने वाला कोई नहीं, क्योंकि ये बहुत अच्छी चीज है, भारत की अर्थव्यवस्था को बचाया था इसने, तो मैं ये नहीं कहता शराब मत पियो आप लोग, अर्थव्यवस्था बचाओ। चलिए देखिए मैनिफेस्ट का मतलब क्या होता है। आजकल तो चुनाव चल रहे हैं और चुनाव में क्या है कि बड़े-बड़े नेता आएंगे और एक घोषणा पत्र देते हैं, उसे बोलते हैं मैनिफेस्टेशन। ये मैनिफेस्ट होता है, मैनिफेस्टो भी बोलते हैं उसे, मैनिफेस्टो। ये घोषणा होती है, कि हम आएँगे तो सबको लैपटॉप देंगे, हम आएँगे तो सबके बिल माफ कर देंगे, किसानों का ऋण माफ कर देंगे, 25 करोड़ लोगों को नौकरी दे देंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। वो जो जो फेंकेंगे बैठ बैठ के वो सब क्या है, वो मैनिफेस्ट होता है, घोषणा पत्र, यानी कि सबके सामने ले आना। देखो सपोज इसका सिनोनिम क्या है, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं। अच्छा, इसका मतलब एक प्रकट करना भी होता है। जब हमारे विचार क्या है हम दूसरों को बताएँगे, वो भी मैनिफेस्ट होता है। जैसे एम्बॉडी, एम्बॉडी होता है आकार देना, अपने थॉट्स को आकार देना एम्बॉडी होता है। रिवील, अपने उजागर कर देते हैं अपने राज्य जो भी हैं, सिग्निफाई कर देते हैं। एग्जिबिट, दुनिया में आके लोगों को बताते हैं कि हम क्या करने वाले हैं, ऑब्वियस क्लियर कर देना। और अपोजिट इसका कंसील, कंसील का मतलब होता है छिपाना, कवर भी छिपाना। वेटो एक पावर होती है, वेटो आपने सुना होगा राष्ट्रपति के पास एक पावर होती है, इसका मतलब है रोकना। राष्ट्रपति किसी भी चीज को अपनी पावर से रोक सकता है, एक होता है उसके पास पावर, ठीक है ना। इनवैलिडेट, उस चीज को रोक देना, और कॉन्ट्राडिक्ट, उसका विरोध कर देना, खंडन कर देना या उस चीज को छिपा लेना। तो मैनिफेस्ट का मतलब होता है जो आप चाहते हैं उसे दुनिया के सामने उजागर कर दो, उसे सबसे बता दो। हाँ जी विष्णु यादव, कल टेस्ट है, बिल्कुल टेस्ट है। सर मैं ट्रेनिंग पर हूँ, मुझे सीजीएल के लिए क्लास लेनी है, नाइट में कोई क्लास है क्या? ऑनलाइन ले लो ऐप के ऊपर जाके। चलो आइए देखिए, बाकी कॉल कर लेना, अगर नंबर आता है इसके ऊपर नंबर मिल जाएगा आपको, उसमें कॉल कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको वोकेबुलरी का मैटर देखना है, इसमें आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन फिल करने हैं। पहला सेंटेंस है समथिंग ग्रेजुअली एडवांस्ड, वो चीज जो धीरे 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 बढ़ती जा रही है। वेटो की वजह से ही तो इंडिया परमानेंट मेंबर नहीं बन पा रहा है यूएन का। चलो इतनी बड़ी क्यों सोचते हो बातें। इवोल्यूशनरी, बिल्कुल सही। देखो जैसे हम लोग हैं, आज से हजार साल पहले हम लोग ऐसे नहीं थे, हमारे पूर्वज इतने ब्रिलियंट इंटेलिजेंट नहीं थे, हालाँकि वो साइंटिस्ट वगैरह थे, वो अच्छी बात है, लेकिन हमारे पास में इतनी सहूलियत नहीं थी आज से पचास साल पहले, सौ साल पहले, दो सौ साल पहले, ठीक है ना। कुछ तो ये कहते हैं हमारे पूर्वज बंदर थे, तो बंदर इतने इंटेलिजेंट तो रहे नहीं होंगे जितने कि हम लोग हैं, और आने वाली जनरेशन हमसे भी ज्यादा इंटेलिजेंट होगी। तो ये एक उद्भव होता है, एक विकास होता है, जो कि मोदी जी करते आ रहे हैं। हो गया होगा विकास वैसे अब तक तो। तो समथिंग ग्रेजुअली एडवांस्ड, वो चीज जो धीरे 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 उद्भव हो रहा है, उसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? <coughs> इवोल्यूट, इवोल्यूशनरी नहीं, इवॉल्व्ड होता है, ये होता है इवॉल्व्ड।
इवॉल्व होता है विकास या उद्भव। नमस्ते भाई विनीत शर्मा। चलिए नेक्स्ट आइए। नेक्स्ट है act of injuring others reputation by slanderous communication. देखो स्लैंडर मतलब होता है बदनामी। हम कई बार किसी इंसान के बारे में गंदी गंदी बातें बोलना शुरू कर देते हैं और जिससे उस आदमी के कैरेक्टर पे या उसके रेपुटेशन पे दाग लग जाता है। इंजर का मतलब होता है उस पर चोट पहुंचा देना। हम उसकी रेपुटेशन पे चोट पहुंचाते हैं उसके बारे में गलत सलत बातें उड़ा के। स्लैंडरस कम्युनिकेशन, स्लैंडरस का मतलब है बदनाम करने वाली कम्युनिकेशन लाते हैं और उसके कैरेक्टर पे दाग लगता है। तो उसे क्या बोलते हैं इंग्लिश में, क्या बताया नितिका ने? डिफामेशन, बिल्कुल सही वर्ड है डिफामेशन। देखो डिफेम का मतलब होता है बदनाम कर देना, फेम फेमस होता है, इसका अपोजिट होता है डिफेम, जब हम किसी को बदनाम करते हैं, बिल्कुल सही है डिफामेशन। चलिए नेक्स्ट आइए, a person who comes without any invitation and good intention. एक ऐसा आदमी जिसे आपने ना तो इनवाइट किया है और उसके आने के पीछे उसका इंटेंशन भी अच्छा नहीं है। बहुत से लोग होते हैं आ जाते हैं घर पे, ठीक है आ गए चाय पानी पी के चले गए, उसकी बात नहीं चल रही है। वो आए हैं, इंटेंशन भी सही नहीं है, घर पे आ गए हैं, बिना बुलाए आए हैं और तमंचा रख के सबकी कनपटी में सारा गोल्ड फोल्ड ले ला के तुम्हारा भाग गए हैं। उस आदमी को क्या बोलते हैं? मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसे बुला लिया जाता है, सॉरी बिना बुलाए जो आपके घर में आ जाता है, उसे बोलते हैं, क्या बोलता है बताया था, जैसे रिश्तेदार। अबे रिश्तेदारों के इंटेंशन गलत थोड़ी होते हैं पागल, गौरव करदम रिश्तेदार। तुम भी बेटा मेहमान बनोगे किसी के, ठीक है ना, लोग कहेंगे मेहमान आया है गौरव, मेहमान आया हमारे यहाँ पे। <laughs> वो था इंट्रूडर। इंट्रूडर, इंट्रूडर एक टाइप का आक्रमणकारी होता है, मतलब ये आएगा और उसका इंटेंशन कभी अच्छा नहीं होगा, आक्रमणकारी को इंट्रूडर बोलते हैं। जैसे नेक्स्ट है a man with abnormal habits, एक ऐसा आदमी जिसकी आदतें बड़ी अजीब हैं, बड़ी अजीब गरीब आदतों वाला आदमी होता है, मतलब एक ऐसा सनकी आप इसे मान सकते हैं, सनकी किस्म का इंसान। इसके मन में आ जाए तो आपकी कितनी रेस्पेक्ट कर दे, इसके मन में आ जाए तो मैं पटापट कर दे, मतलब एक सनकी टाइप का आदमी। हाँ सही बताया, eccentric, E double C E N T R I C, meaning बता दिया करो अगर आपको मालूम हो तो। एसेंट्रिक, एसेंट्रिक होता है सनकी। <clears throat> इसकी हैबिट्स बड़ी अजीब होती हैं, बड़ी अजीब गरीब एक्ट करने वाला बंदा होता है एसेंट्रिक। क्लियर? नेक्स्ट आइए, Committing murder in revenge. Revenge होता है बदला, R E V E N G E, revenge होता है बदला। और जब आप क्या कर देते हैं, मर्डर कर देते हैं बदले की भावना में, इसका वन वर्ड क्या होता है? आपने क्या किया, बदला लेने के चक्कर में मर्डर ही कर दिया, आपने बदला लिया और मर्डर ही कर डाला, क्या बोलते हैं इसे? Vendetta. Nitika Singh, vendetta, V E N D E double T A, vendetta होता है पुश्तैनी झगड़े एक टाइप के, पुश्तैनी झगड़े या खूनी रंजिश आपने सुनी होगी, खूनी रंजिश, खूनी रंजिशों को वेंडेटा कहा जाता है। <coughs> वेंडेटा, वी फॉर वेंडेटा। चलिए हाँ, next, one who studies history and origin of words, एक ऐसा व्यक्ति जो शब्द को पढ़ता है और उस शब्द के पीछे की हिस्ट्री पढ़ता है और उसके ओरिजिन उद्भव को पढ़ता है कि दुनिया में जो भी कोई शब्द बना है उसके पीछे एक ना एक हिस्ट्री काम करती है। तो वो व्यक्ति जो शब्दों के पीछे का इतिहास जानना चाहता है उसे क्या बोलते हैं? व्यक्ति है ये एटिमोलॉजी। हाँ देखो, एटिमोलॉजी वर्ड होता है, विलक्षण व्यक्ति नहीं, ये वर्ड है एटिमोलॉजी। एक मिनट, ओहो करंट लग गया इसका। ये वर्ड होता है एटिमोलॉजी। एटिमोलॉजी का मतलब होता है शब्द रचना अध्ययन। लॉजी जहां भी आएगा अध्ययन हो जाएगा, लेकिन हम बात कर रहे हैं व्यक्ति की, तो व्यक्ति की सेंस में ये वर्ड जुड़ जाएगा एटिमोलॉजिस्ट, जैसे बायोलॉजी और बायोलॉजिस्ट, जूलॉजी जूलॉजिस्ट, ठीक है ना। तो एटिमोलॉजिस्ट जाएगा, एक ऐसा व्यक्ति जो शब्द रचना अध्ययन पढ़ता है। ये रूट वर्ड में आएगा वैसे आप जो पढ़ोगे। नेक्स्ट है the curved path of planet. Cured नहीं, कर्व्ड हो गए, ये क्योर्ड नहीं, इसे कर्व्ड कीजिए, C U R V E D, the curved path of planets. कि जितने भी प्लैनेट होते हैं वो एक परिधि में घूमते रहते हैं, कहीं ना कहीं उनकी एक परिक्रमा होती है घूमने के लिए, उसको बोलते हैं ऑर्बिट। ये तो पढ़ा ही होगा केमिस्ट्री, फिजिक्स, फिजिक्स वगैरह में कहीं ना कहीं। ऑर्बिट होता है कक्ष, मतलब ग्रहों के घूमने का जो एक पैटर्न होता है उसे ऑर्बिट कहते हैं। हाँ, कर्व्ड है। नेक्स्ट ईडियम पे नेक्स्ट वर्ड, वन वर्ड देखिए, नंबर ऑफ मंकीज, बहुत सारे बंदरों के झुंड को क्या बोलते हैं? नंबर ऑफ मंकीज। जैसे शेरों का झुंड होता है प्राइड, ये वर्ड आएंगे आपके किसी न किसी सेट में। अगर हम बात करते हैं लायंस का झुंड तो उसे बोलते हैं प्राइड, बड़े गर्व से चलते हैं वो, अगर झुंड में है तो उनसे बड़ा कोई नहीं होता है। लेकिन बंदरों का भी एक झुंड होता है और बंदरों के झुंड की होती है फौज, बंदरों की फौज होती है, ध्यान रखना, अगर एक बंदर को छेड़ोगे तो उनकी पूरी फौज तुम पे हमला कर देगी। तो फौज की इंग्लिश होती है troop, T R double O P. तो बंदरों के झुंड को कहते हैं troop. Lasting for two years, एक ऐसी चीज जो दो साल तक चले, कोई भी एक ऐसी चीज जो दो साल तक चले, दो के लिए आता है बाय, ठीक है ना। अब चेक कर लीजिएगा इसमें बाय इनियल, यहां बहुत लोग कंफ्यूज होंगे, ये वर्ड है बाई इनियल, लेकिन इसको बाद में लिखना, पहले पॉइंट समझो क्या है चक्कर इसका, हालांकि मैंने बता भी रखा है। देखिए दो के लिए जो वर्ड आएगा वो आएगा बाय, और इसमें लिखा होता है, एक लिखा होगा बाय एनुअल एक लिखा होगा बाई इनियल। दोनों ही ऑप्शन आएँगे जब भी आएँगे, तो समझ लेना। जहाँ भी एनुअल लिखा आ जाए इसका मतलब एक ही वर्ष होगा। एक वर्ष में जो भी लिखा है ब्लैंक करके समझ लेना एक्स बार। जैसे मैंने बोला एक वर्ष में दो बार तो वो होगा बाई एनुअल, एक वर्ष में तीन बार ट्राई एनुअल, एक वर्ष में पाँच बार पेंट एनुअल, ये ध्यान रखना इसमें, या क्विनक्वेनुअल आप इसे बोल सकते हैं। कोई भी चीज, जैसे एक वर्ष में छह बार सेक्सएनुअल, तो एनुअल का मतलब है एक वर्ष में इतनी बार जो यहाँ पे लिखा हुआ है, एक वर्ष में उतनी बार। लेकिन जब इनियल लिखा होता है, इनियल, इनियल का मतलब होता है, यहाँ पर देख लेना, ब्लैंक करके लिखो, एक्स वर्षों में एक बार। ये ध्यान रखना इस पॉइंट को मैं क्या कर रहा हूं। एक है एक चीज एक वर्ष में इतनी बार, एक है इतने वर्षों में एक बार। अगर मैं कहता हूं एक वर्ष में दो बार, दोनों पॉइंट समझ लेना, कई बार बता भी चुका हूं मैं पे ध्यान से। एक लिखा है एक वर्ष में दो बार और एक लिखा है दो वर्षों में एक बार, दोनों बातें अलग अलग हैं। जब कहते हैं एक वर्ष में दो बार, तो एक वर्ष है तो इसके लिए दो बार हो गए तो वर्ड जाएगा बाई एनुअल। और जब हम कहते हैं दो वर्षों में एक बार तो ये वर्ड जाता है बाई इनियल। ये समझ लेना ध्यान से, ये चक्कर है इसका वर्षों की काउंटिंग में। तो अपने वर्ड पे ध्यान देगा, नोट कर लेना से बाद में देख लेना, रिवाइज करके इसको आराम से। देखिए तो ये कह रहा है कि लास्टिंग इन टू इयर्स, तो टू इयर्स दो साल हो गए ना, तो दो साल में एक बार वो चीज जो दो साल तक चले तो ये वर्ड जाएगा बाई इनियल। ये इनियल एनुअल बड़े कंफ्यूज करते हैं। और नेक्स्ट वर्ड चेक कीजिए, क्रूअली इनसेंसिटिव और अनसिम्पैथेटिक। एक ऐसा व्यक्ति जो बेरहम है, सेंस नाम की चीज नहीं है और उसमें दया भी नहीं है, दयाहीन बेरहम व्यक्ति क्या बोलते हैं इसे बताइए। बाईगैमी कहाँ से आ गया? बाइलिंगुअल, बाईगैमी, बाइलिंगुअल दोनों अलग अलग चीजें भाई। बाईगैमी होता है जिसकी दो शादियाँ हो, बाइलिंगुअल जिसे दो भाषाएँ आती हो, अलग अलग चीजें। हार्टलेस, इतना आसान वर्ड थोड़ी ना आएगा, हार्टलेस निर्दयी हत्यारे। ये वर्ड है callous, C A double L O U S. Callous होता है काले दिल का आदमी, जिसके मन में, मतलब ध्यान रखना, एक ऐसा आदमी जिसके मन में ही पाप छिपा है, कैलस। चलिए नेक्स्ट आते हैं, आगे जाइए।
चलिए ये मैचिंग के वर्ड्स हैं, इसको मैच कीजिए जल्दी से एक बार। दस वर्ड्स हैं, फटाफट इनको मैच करके देखो। कट रहा है क्या ऊपर से वर्ड? ठीक है, फर्स्ट वर्ड है इसमें एडोल्फ हिटलर जैसे। चलिए डिसफिगर वर्ड देखिए, डिसफिगर, डिसफिगर चेक कीजिए। देखो फिगर होता है किस चीज का आंकड़ा, किस चीज का व्यवस्था, और डिसफिगर होता है आकार बिगाड़ देना। तो यहां से मैच करो, आकार बिगाड़ने का कौन सा वर्ड यहां पर है जो आकार बिगाड़ रहा है, किस चीज का आकार बिगाड़ना। डिसफिगर का मतलब होता है आकार बिगाड़ना, और बिगाड़ना खुद लिख लियो, आकार बिगाड़ना। और किसने आंसर भी दिया है, किसने दिया है? जी जी जी, कई के आंसर आ गए डिफॉर्म, तो बिल्कुल सही है, इसका वर्ड जाएगा जी, डिफॉर्म जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है रिपरक्यूशन। रिपरक्यूशन, रिपरक्यूशन चेक कीजिए जल्दी से कौन सा होगा। रिपरक्यूशन, रिपरक्यूशन को मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ क्या होता है। जैसे आप कभी भी कोई पुराना कुआं हो गांव में, तो उसमें ऊपर से बोल के देखना, तो आपको जो ना आवाज उल्टी लौट के आएगी। तो जब वो आवाज लौट के आते हैं ना, उसी को रिपरक्यूशन साउंड बोलते हैं। ये प्रतिध्वनि होता है, प्रतिध्वनि यानी कि आपने जो बोला, जैसे पहाड़ों पे आप जाते हैं, बड़े हिल स्टेशन पे जाएंगे तो जोर से चिल्लाएंगे चंपू का चंपा, तो वहां से चंपू का चंपा तुम्हें आवाज उल्टी लौट के आएगी। चंपू का चंपा नहीं, चंपू की चंपा। तो रिपरक्यूशन का वर्ड कौन सा जाएगा? रेस्पेक्ट। रेस्पेक्ट नहीं, बी किसने बता दिया? अबे बी नहीं भैया, डी। अच्छा वो एट लिखा था उसमें, सॉरी। हाँ ये जाएगा D, effect of sound, D जाएगा, प्रतिध्वनि। नेक्स्ट वर्ड है स्टांसेस। स्टांस, स्टांस का होता है जल्दी से क्या होता है? स्टांस का मैं आपको समझाता हूँ, हिंदी मीनिंग क्या होता है। स्टांस होता है एक टाइप का आपकी अवस्था या आपका आसन, जिस स्टेट में आप रहते हैं, जिस अवस्था में आप रहते हैं, उसे स्टांस बोलते हैं। जो दुनिया में आपके स्टांसेस हैं, सोशल है, समाज में आपके जो, आ, जहां पे आप स्टेप अपना स्टेप लेते हैं, वो सब भी आपके स्टांसेस होते हैं। तो स्टांस का मतलब होता है पोस्चर, जो आपका बैठने का तरीका, चलने का तरीका, या आपका समाज में जो रुतबा है, वो सब आपका पोस्चर या स्टांस में जाता है। नेक्स्ट वर्ड है वेस्चर। हाँ पोस्चर सही है। वेस्चर, वेस्चर बताइए, वेस्चर, कॉस्ट्यूम, कॉस्ट्यूम, हाँ बिल्कुल सही। वेस्टर होता है कॉस्ट्यूम होता है, जो आपका ड्रेस होता है पहनने का, उसे वेस्चर कहा जाता है। ये खास तौर से जैसे स्विमर्स वगैरह होते हैं या एथलीट्स होते हैं, तो उनकी जो पोशाक होती है, एक टाइप की स्पेशल पोशाक होती है, उसे वेस्चर कहा जाता है। कॉस्ट्यूम आपने सुना होगा। नेक्स्ट वर्ड है डेफरेंस। ये आज ही की सीट में था, मैंने कल एक शीट दी थी टेलीग्राम के ऊपर, सेट नंबर फोर क्लास में सुना भी था, वहीं एक वर्ड आया था डेफरेंस, और डेफरेंस का मतलब होता है सम्मान। ये शीट मिली होगी आप लोगों को, उसमें वर्ड आया हुआ है सम्मान, और सम्मान का वर्ड जाएगा यहाँ पे रेस्पेक्ट, बी, ये बी होगा। नेक्स्ट वर्ड है फॉरमोस्ट, हाँ रेस्पेक्ट सही है। नेक्स्ट वर्ड है ये फॉरमोस्ट, जल्दी से बताएँ सिक्स वर्ड का क्या होगा। फॉरमोस्ट, जल्दी क्या बता रहे हैं फॉरमोस्ट का? फ्रंट एंड प्रीमियर, बिल्कुल। देखो फॉर जहां भी आता है एफ ओ आर ई, इसका मतलब होता है पहले, तो फॉरमोस्ट का मतलब वहीं से निकाल लीजिएगा पहले या पूर्व, तो ये वर्ड जाएगा फ्रंट एंड प्रीमियर, ये वर्ड जाएगा आपका I. Next ingenuous, ingenuous word भी आपकी उसी सीट में आया, सेट फोर्थ में आया हुआ है। इसका मतलब बता भी रखा उसमें, साधारण या सौम्य या फिर भोला भाला, आप इसे भोला भाला भी कह सकते हैं। इनजेनुअस, भोला भाला, एक बहुत ही ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही भोला भाला होता है। देखिए कौन सा होगा इनजेनुअस का, आई, फ्रैंक, ऑनेस्ट। बताइए, एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही भोला भाला है, उसमें हेर फेर नहीं है, वो ज्यादा उल्टे पुल्टे काम नहीं करता है, वो व्यक्ति है ऑनेस्ट। इंजेनुअस मींस भोला भाला, ईमानदार, सीधा साधा आदमी। विंडिक्टिव, विंडिक्टिव के बारे में कहा जाता है, हाथियों के बारे में कहा जाता है, elephants are vindictive by nature. Vindict का मतलब होता है उन्मादी, उन्मादी भी कहते हैं, गुस्सैल भी इसको कहते हैं, झगड़ा करने वाला भी इसको बोलते हैं, या एक ऐसा जानवर जो अपना बदला नहीं छोड़ता उसे भी बोलते हैं। आप चेक कीजिए कौन सा होता है। वैसे प्रतिशोध भी बोल सकते हैं इसको, प्रतिशोध या हिंसा। विंडिक्ट का मतलब प्रतिशोध या हिंसा भी होता है। देखो कौन सा वर्ड जाएगा इसमें, एक ऐसा जानवर या ऐसा व्यक्ति जो अपना बदला नहीं छोड़ेगा बिल्कुल भी, होता है क्रूअल, आक्रमणकारी, क्रूअल होता है। नेक्स्ट वर्ड है इनक्लेमेंट। ये क्लेमेंट वर्ड कई बार आ चुका है। क्लेमेंट का मतलब होता है दया, क्लेमेंसी, क्लेमेंसी दया होती है, क्लेमेंट दयालु होता है। उसका अपोजिट होगा इनक्लेमेंट। इनक्लेमेंट होगा एक ऐसा व्यक्ति जिसमें दया नाम की चीज नहीं है, निर्दयी, अत्याचार, अत्याचारी जो होता है। ये जाएगा इसमें बिटर एंड अनकाइंड, एच, ये होता है बेरहम, निर्दयी, निर्दयी को बोलते हैं। और क्रेस्ट के लिए आपका एक ही वर्ड बनता है ई, इसका मतलब होता है चोटी, हाईएस्ट पॉइंट जो होता है क्रेस्ट। हाँ बिल्कुल सही है। Vindictive means cruel, H devil rider. Clear भाई? अरे कर लिया ना इसको, चलिए पीक, हाँ सही है। नेक्स्ट आइए फटाफट इसको मैच कीजिए जल्दी से।
एक इसके बाद एक एक्सरसाइज और मैच करेंगे आज, उसके बाद फिर कल क्लास लेंगे, जो रेस्ट पार्ट इसका बच जाएगा वो कल चेक करेंगे। चलिए जल्दी देखिए, कैंडर। कैंडर क्या मतलब होता है? कैंडर इसे बोलते हैं, कैंडर। कैंडर का मीनिंग बताओ, किसने बताया? <clears throat> पता है कुछ? देखो कैंडर का मतलब होता है, आप इसे याद कर लेना इस वर्ड को, व्हाट यू कैन, एक ऐसी चीज जिसे तुम यू कैन डू, मतलब जो तुम कर सकते हो वही बोलो। आप इसे याद कर सकते हैं, कैन डू को याद करना, I can do, I can do, can do, can do को याद कर सकते हैं। कैन डू मतलब मैं इस काम को कर सकता हूं, तो जो तुम कर सकते हो सिर्फ वही बात बोलो और बिल्कुल स्पष्ट बोलो। ये स्पष्टता होती है, एक क्लैरिटी को बोलते हैं, ईमानदारी को बोलते हैं। कैंडर मीन्स ईमानदारी, स्पष्टता या खरापन। कहते हैं बड़ा खरा आदमी है, जो कर सकता है बस वही बोलता है। खरापन, पना नहीं है, पन है, खरापन। तो खरापन का वर्ड जाएगा इसमें, इसे दोबारा लिख लो। कैंडर का मतलब होता है खरापन, मतलब आदमी ऐसी बात बोलता है जो बिल्कुल स्पष्ट है, इसे बोलते हैं ऑनेस्टी। बिल्कुल सही है जिसने आई बताया इसका। नेक्स्ट है ये डिटेस्ट। डिटेस्ट भी एक सिंपल सा वर्ड है, डिटेस्ट। जल्दी बताओ डिटेस्ट, हिंदी मीनिंग बता देता हूं मैं इसका। डिटेस्ट होती है घृणा, और घृणा का वर्ड चेक कर लेना अपने हिसाब से कौन सा होगा। नफरत, घृणा, कौन सा वर्ड है जल्दी चेक करो। <clears throat> अबोर बता दिया, अबोर, अबोर बिल्कुल सही वर्ड है। अबोर जो वर्ड होता है घृणा होती है, सी है। नेक्स्ट है इंट्यूशन। कहते हैं मेरे इंट्यूशन काम कर रहे हैं, या जब आप लाइफ में कुछ भी काम करोगे तो आपके कुछ इंट्यूशंस काम करते हैं। तो इंट्यूशन का मतलब क्या होता है? इंट्यूशन, और कौन सा वर्ड इसमें जाएगा? बहुत सुनते हैं कि भाई साहब मुझे अच्छा सा नहीं लग रहा या मेरा मन सा नहीं लग रहा या वहां जाने का जी नहीं कर रहा, क्यों नहीं कर रहा? इंट्यूशन काम कर रहा है। इंट्यूशन का मतलब होता है अंतरात्मा की जो आवाज होती है, अंत आवाज, वो इंट्यूशन होते हैं। और ये वर्ड जाता है आपका insight, inner voice, insight. Next word है क्वाइट्यूड। ये क्वाइट वर्ड से याद करना, Q U I T, quiet. Quiet तो शांत को बोलते हैं, Q U I T quiet शांत होता है। तो क्वाइट्यूड का आप चेक कर लीजिए कौन सा होगा, ये भी शांत से ही जाएगा। क्वाइट्यूड का मतलब शांत एटीट्यूड, तो ये वर्ड जाएगा आपका ए। नेक्स्ट है रेमिजन। रेमिजन को आप बताइए जल्दी से। रेमिजन, रेमिजन, रेमिजन का कौन सा वर्ड इसमें होगा? हाँ, कामनेस हो गया, पार्डन, बिल्कुल सही। रेमिजन होता है मुक्ति या क्षमा, जो किसी आदमी को क्षमा कर दिया जाता है, क्षमादान होता है रेमिजन, और क्षमादान का वर्ड होता है पार्डन। यहाँ पे पार्डन से मैच होगा। नेक्स्ट वर्ड है आओ। आपने वर्ड सुना होगा आओ फुल, आओ, हाँ एच सही है यहाँ पे। सिक्स वर्ड को देखिए, आओ को, ए डब्ल्यू ई आओ।
ये एक स्लैंग होता है बोलने का, आओ, कि आपको पैर में ठोकर लगी, आप बोलते हैं आओ, ठीक है ना। आउच जो वर्ड बना है वो यहीं से जनरेट हो जाता है। आओ का मतलब होता है बुरा, एक ऐसी चीज जो देखने में, सुनने में, महसूस होने में बुरा है, वो आओ होता है। तो आओ का वर्ड कौन सा जाएगा जल्दी बताइए, चेक करें। ई, ई में क्या लिखा, रिस्टोर, नहीं नहीं नहीं, ये जाएगा ड्रेड, पायल ई नहीं जाएगा, जे जाएगा, ड्रेड। रिनंसिएशन बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। रिनंसिएशन, प्रोनाउंसिएशन, एनंसिएशन, रिनंसिएशन, और रिनंसिएशन को बता, मतलब जल्दी से बताओ। छवि शर्मा ड्रेड, हाँ छवि ने ठीक बताया, जे जे ठीक है। रिनंसिएशन का बताइए, रिनंसिएशन, अबेंडनमेंट, छोड़ देना, त्याग देना। हाँ देखो रिनंसिएट जो होता है ये किस चीज को छोड़ना होता है, खासतौर से ऋण मुक्ति होता है, किस चीज को उतारना, ये जाएगा बी, अबेंडनमेंट, एक टाइप का त्यागना होता है, रिनंस करना होता है किस चीज को त्याग देना, छोड़ देना। रीइम्बर्स बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, डिसबर्स, रीइम्बर्स। रीइम्बर्स होता है ऋण भुगतान, ऋण ऐसे नहीं लिखते। एम्बर्स, एम्बर्समेंट, एम्बर्स, एम्बर्समेंट प्लान तो आपने सुना होंगे, एलआईसी वाले आपके घर पे आते हैं, वो आपसे कहते हैं ये एंडोमेंट प्लान है या एम्बर्समेंट प्लान है। एम्बर्स का मतलब होता है उसमें आपको पैसा मिल जाएगा और और उसमें आपको लोन भी मिल सकता है, वो इम्बर्स होता है। और रीइम्बर्स होता है जब आप ऋण का भुगतान कर देते हैं, अपने पैसे को उतार देते हैं, उसे रीइम्बर्स बोलते हैं। तो रीइम्बर्स का अदा करना, इसका मतलब होता है अदा करना या लौटाना। तो वर्ड चेक करो आप कौन सा जाएगा। चाय पी लो गुरुदेव, दिनेश मोहलिया, नहीं भाई पियो, थैंक यू. रिस्टोर नितिका बता रही है, निशांत भी रिस्टोर, छवि भी रिस्टोर, फिर रिस्टोर ही होगा तो सारे रिस्टोर बता रहे हो। ये वर्ड जाएगा ई, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है फ्रिजिड। अब आपके पास दो ही वर्ड बचते हैं, एक तो फ्रोजन बचता है, एक एम्बेल बचता है। तो फ्रिजिड को आप रिलेट कर दीजिएगा फ्रोजन से। फ्रीज याद रखना, फ्रीज रेफ्रिजरेटर होता है, फ्रीज होता है ना, तो इसका मतलब होता है ठंड से जमा देना, ठंड से जमाना, तो ये वर्ड जाएगा आपका फ्रोजन जी। और gate, G A I T, important word है, ध्यान रखना इसको। एक वर्ड होता है जी ए टी ई गेट, वो होता है दरवाजा, नॉट शोइंग एनी इमोशन, हाँ वही होता है, ठंड से जमा देना, फ्रिजिड याद रखना, फ्रोजन। लेकिन इसका मतलब जैसे आप आदमी ना, जैसे बड़ा बड़ा मतलब बहुत ही उसने ठंडे तरीके से हमारा वेलकम किया, हम उसके घर पे चले गए, किसी ने ना गर्म जोशी दिखी, ना स्वागत हुआ, ना चाय आई, ना पानी आया, वो फ्रिजिड बिहेवियर होता है। जी ए टी गेट दरवाजा है, और G A I T gait, G A I T जो होता है वो होती है चाल, आपके चलने को एम्बल बोलते हैं। इससे वर्ड बना है एम्बुलेंस। प्रियम्बल, प्रियम्बल भी इससे वर्ड बना है, एम्बल भी यही वर्ड बना है, और एम्बुलेंस भी इससे बना है कि जो चल नहीं सकता उसे एम्बुलेंस में गिर के लेके चले जाओ, वो एम्बुल, एम्बुलेंस वर्ड बना है। तो गेट का मतलब होता है चाल, और यहाँ इसका वर्ड जाएगा कौन सा, डी। क्लियर? हाँ, अब इसमें एक सेट और करेंगे आज आपका, बाकी देखेंगे कल, ये सेट और करेंगे। जल्दी से चेक कीजिए इसे। Gait, G A I T, meaning walking something with, समझ नहीं पाया मैं क्या करूँ। सर सीजीएल के लिए स्ट्रेटेजी बताइए जिससे एग्जाम में हेल्प मिल सके। बेटा स्ट्रेटेजी कुछ नहीं होती, मैं आपको सीधे बताता हूँ। एक तो प्रैक्टिस सेशन पे जाओ, जितना प्रैक्टिस कर सकते हो, जितने क्वेश्चंस लगा सकते हो उन क्वेश्चंस को लगाओ। और दूसरी चीज मैटर ये है कि नॉलेज गेन करो। वोकैब स्ट्रांग है, ग्रामर अच्छी है तो आप एग्जाम निकाल दोगे। वोकैब स्ट्रांग नहीं है, ग्रामर अच्छी नहीं है, तो उसमें कोई भी स्ट्रेटेजी लगा लो कुछ नहीं होने वाला। तो सबसे पहला काम है नॉलेज गेन करो और उसके साथ में फिर प्रैक्टिस करते रहो साथ साथ में। तो कुछ दिन के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, बाकी सीरियस हो जाइए थोड़ा सा, वैसे कोई समझ टेंशन वाली बात नहीं है। मतलब फैक्ट यही है कि वर्ड्स याद करो जितने याद कर सकते हो, एग्जैक्ट सेंस पता होना चाहिए और बहुत कम सेकंड्स में भी उसका आंसर आपको एग्जाम में मिल जाना चाहिए। तो टाइम ज्यादा लोगे तो फिर लॉस उठाओगे। चलिए देखिए इस पर इन वर्ड्स को चेक कीजिए, S P U R spur, meaning बताओ जल्दी से क्या होगा। आप कह रहे थे प्रैक्टिस कराएँगे यूट्यूब पर, हाँ यार कराएँगे, लेकिन अभी प्रैक्टिस तो अभी जो ऑफलाइन बैचेस चल रहे हैं उसमें टेस्ट सीरीज वगैरह स्टार्ट करनी पड़ रही है पहले, तो पहले वो एक बार सेट हो जाए उसके बाद स्टार्ट करेंगे, लेकिन कराएँगे, बेफिक्र रहिए। स्पर का मतलब देखिए क्या होता है। स्पर को क्या बताया आपने, इंसाइट। वैसे देखो स्पर का मतलब प्रेरणा होती है, मैं आपको बता देता हूँ, ये एक प्रेरणा होती है जिससे आपको कुछ काम करने की प्रेरणा मिल जाती है और आप उससे लाइफ में कुछ कर पाते हैं। प्रोत्साहन भी इसी को कहते हैं, प्रेरणा भी इसी को बोलते हैं। और जिस एक ऐसी चीज जिससे आपको कुछ इंसाइटमेंट मिलता है, इंसाइट का मतलब होता है भड़कना, उकसाना, ये वर्ड जाएगा सी। नेक्स्ट वर्ड है इंसेसेंटली। सर मार्क्स कैसे बढ़े, चलो उसको डिस्कस करेंगे कभी क्लास में बाद में, मार्क्स बढ़ाने के लिए क्या करना हो बाद की चीजें देखेंगे, उसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे। लेकिन पहले सबसे पहला तरीका यही है कि जितना आप अपने आप पे वर्क कर सकते हैं खुद पे वर्क करो, सबसे पहला काम यही है। मतलब अपने आप को थोड़ा सा सुपीरियरिटी में लाओ, मेहनत करो, ज्यादा से ज्यादा चीजों को पढ़ो। चलिए वर्ड देखिए इंसेसेंटली, आप ये संजय बिंद्रा कह रहे हैं कि नितिका तुमने पहले से ही फिल कर रखे हैं क्या ये? <laughs> इंसेसेंटली का मतलब देखिए जल्दी से कौन सा होगा, इंसेसेंट, इंसेसेंट पता है कुछ? देखो इंसेसेंट का मतलब होता है एक ऐसी चीज जिसमें कोई अड़चन नहीं होती, मतलब कि आप इसे कह सकते हैं बे बिना रुके, या आप इसे कह सकते हैं निरंतर। कोई ऐसी चीज जिसे आप निरंतर करते जा रहे हैं, एक ऐसी चीज जिसमें कांस्टेंट है, आप दृढ़ता होती है। इंसेसेंट का मतलब उसे रुकना नहीं है, उससे आप भागते नहीं है, वो कांस्टेंट रहते हैं। तो कॉन्स्टेंटली इसका वर्ड जाएगा, हिंदी चेक कर लेना, मतलब दृढ़ता या निरंतरता इसमें आप बोलते हैं, निरंतरता। नेक्स्ट आइए, हाँ जी सही वर्ड बताया जिसने बताया। नेक्स्ट वर्ड है रेमेडियल। रेमेडियल बताइए, रेमेडियल आपको पता ही होगा। एक होता है रेमेडी, तो रेमेडियल जो कॉज होता है किस चीज का, क्यूरेबल, जिसे बोलते हैं निदान, निदानात्मक। रेमेडियल होता है, रेमेडियल स्टडीज होती है, रेमेडियल वास्तु होता है, उसे रेमेडीज बोलते हैं। इतना आयुर्वेद में बहुत से रेमेडीज हैं, तो रेमेडीज का मतलब होता है निदान हो जाता है रोग का। नेक्स्ट है ये एक्सकेवेट, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है एक्सकेवेट। हाँ रेमेडी वही है, एक्सकेवेट, जल्दी बताएँ। कैवेट वर्ड आपके दांतों में बनती है कैविटी, कैविटी आपने सुना होगा, हाँ स्कूप बिल्कुल सही। कैवेट का मतलब कैविटी होता है दांत में क्या होता है, गड्ढा हो जाता है। तो एक्सकेवेट का मतलब समझ लेना खुदाई, जो किस चीज में खुदाई की जाती है, गड्ढा खोदा जाता है, उसे बोलते हैं एक्सकेवेशन, एक्सकेवेट। और इसका जो सिनोनिम जाएगा मतलब जाता होता है स्कूप, ये आ ही जाएगा। और स्कूप आपने देखा होगा, जब आप एक सप्लीमेंट लेके आते हैं मार्केट से, तो उसमें एक स्कूप आता है, थर्टी ग्राम का आता है, वो टेप टी स्पून नहीं होता, वो चम्मच टाइप का होता है, वो गड्ढा सा होता है, वो थर्टी ग्राम का होता है, लगभग थर्टी फोर्टी ग्राम का वो स्कूप होता है, वो गड्ढा सा होता है, उसी को एक्सकेवेट के बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ये वाइल, हाँ एक्सकेवेट स्कूप बिल्कुल सही है, छवि विकास ने भी सही बताया। रेमेडियल ट्रीटमेंट क्यूरेबल बिल्कुल सही है। नेक्स्ट वर्ड क्या है? नेक्स्ट है वाइल। वाइल को चेक कीजिए, V I L E vile. Vile का क्या बताया इसने? एफ। सर अब भी जाते हो क्या जिम? हाँ भाई जाते हैं, कभी चले जाते हैं कभी छोड़ देते हैं, लेकिन जाते रहते हैं। चलिए बताइए, कौन सा वर्ड बताया इसने? एफ बताया इसने। मॉरली लो, ये भी सही है। वाइल, देखिए वाइल का जो हिंदी मीनिंग होता है वो होता है कमीना, कमीनी भी कह सकते हो वैसे तुम, लेकिन पता नहीं ये वर्ड लड़कों पे अच्छे लगते हैं, लेकिन मैं कमीनी लिखता हूँ यहाँ पे। <laughs> चलो, मतलब जो बहुत, मतलब एक ऐसा बंदा जो बहुत ही चिड़ोटा होता है, बहुत चिढ़ता है, बहुत परेशान रहता है, या वो मतलब वाइल होता है मॉरली लो, उसे बोलते हैं एक्सकेवेट, और ये वर्ड जाएगा इसमें, सॉरी वाइल, वाइल होता है और ये जाएगा एक्सिक्रेबल। नेक्स्ट वर्ड है स्पिरिचुअल। स्पिरिचुअल आप जानते हैं आध्यात्मिक होता है, फ्रेंच वर्ड है आध्यात्मिक। वो व्यक्ति जो भगवान नाम में जुड़ा होता है वो होता है आध्यात्मिक, स्पिरिचुअल, मानसिक होता है, और ये अपने मन से बात करता है, दिल से, दिल दिमाग से काम करता है, इसे बोलता है विटी। ये वर्ड जाएगा डी। ये बुद्धि लगाता है चीजों पे। टेम्पस फ्यूजिट, ये लैटिन भाषा का शब्द है, टेम्पस फ्यूजिट। चेक कीजिए, टेम्पस्ट फिजिट का मीनिंग किसी को मालूम हो तो बताइए। हाँ विटी सही वर्ड है, टेम्पस फिजिट। और टेम्पस फिजिट एक लैटिन भाषा का शब्द है, इसका मतलब होता है कि समय रुकता नहीं है, समय किसी के लिए नहीं रुकता, यानी टाइम फ्लाइज। आपके इंग्लिश में कई बार फॉरेन वर्ड्स भी पूछे जाते हैं, तो टेम्पस फिजिट का मतलब होता है टाइम फ्लाइज, समय उड़ता है, समय किसी पे नहीं रुकेगा। नेक्स्ट वर्ड है एक्लेविटी, नहीं एक्सेंट, अच्छा तुमने अगला बता दिया अंजलि ने, एक्लेविटी, जल्दी बताइए एक्लेविटी। गायब होगी आवाज चलते चलते, बैटरी डाउन हो गई होगी इसके अभी, पता नहीं, या तो मुझसे लग रहा है कि स्विच मेरे हाथ से स्विच दब गया या फिर आवाज बंद हो गई। अब आ रही है ना? नहीं आए तो मुझे फिर मैसेज डाल देना, मैं देख लूँगा इसमें, क्योंकि हो सकता है बैटरी डाउन हो गई हो। तो देखो एफ आर का मतलब फ्रेंच है और एल ए टी का मतलब लैटिन भाषा है। ये फ्रेंच और लैटिन ये दो अलग अलग भाषाएँ हैं। स्पिरिचुअल फ्रेंच भाषा का शब्द है और टेम्पेस्ट फ्लाइज फ्यूजिट जो है ये टाइम फ्लाइज जो है ये लैटिन भाषा का शब्द है। नेक्स्ट वर्ड है एकिन। एकिन को चेक कीजिए जल्दी से, akin, A K I N, akin, akin.
मीनिंग बताओ जल्दी से क्या होगा इसका। एकिन मतलब सिमिलर, एकिन का मतलब होता है मिलता जुलता, एक जैसा। एकिन का मतलब होता है एक जैसा, और ये वर्ड जाएगा सिमिलर, जे। और नेक्स्ट वर्ड है एग्जॉटिक। एग्जॉटिक को समझिएगा इसमें क्या है। एग्जॉटिक का वर्ड कौन सा जाएगा? एग्जॉटिक, सिमिलर, हाँ सिमिलर तो हो गया। एग्जॉटिक बताइए। एग्जॉटिक का बस एक ही ऑप्शन बचता है, एच, स्ट्रेंज। एग्जॉटिक का मतलब होता है अनोखा। जैसे ये था ना इसका मतलब, हाँ जी बिल्कुल सही है। एग्जॉटिक अनोखा होता है, जो लीक से हटके होता है, जो आ, मतलब ऑर्डिनरी पैटर्न से हटके होता है, वो एग्जॉटिक होता है। अभी जैसे एक बड़ा बवाल मचा था, ये थी शिल्पा शेट्टी के हस्बैंड के ऊपर बवाल मचा था कि ये आ, फ़िल्में बनाता है, कुछ उल्टी पुल्टी फ़िल्में बनाता है, और सभी मीडिया उसको मतलब पूरा का पूरा फ़िल्म इंडस्ट्री उसके सपोर्ट में, उन्होंने कहा ये पॉर्न साइट्स नहीं बनाता, ये एग्जॉटिक मूवीज बनाता है। तो एग्जॉटिक का मतलब होता है जो लीक से हटके होती हैं, तो लीक से हटके जो है वही चीज होती है, कौन सी आपकी स्ट्रेंज होती है, विचित्र चीजें अजीब सी होती हैं। तो इसमें बड़ा बवाल मचा, बहुत लंबा वर्ड बनाया, बहुत मतलब मीडिया में बहुत हाईलाइट रहा इसमें। एग्जॉटिक मीन्स अजीब। चलिए ठीक कर लेंगे इस पॉइंट को। अब कल क्लास होगी, कल आपको क्या करना है भाई, एक तो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हमें पढ़ना है इसमें, और एक मैचिंग वाली एक्सरसाइज करनी है, और इसके हमें पीक्यूआरएस वगैरह करेंगे परसों संडे में, नरेशन वॉइस। चलो कल क्लास आती है, ज्यादातर पॉइंट इसका कल करके देखेंगे, ठीक है। थैंक यू सभी को, गुड नाइट भाई, आते रहिए, तुम्हारा आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.